आप इस साल एक एसी लेने की सोच रहे हैं तो जाइए बाकी लोगों की तरह अमेज़न या फ्लिपकार्ट पे, जो भी आपका बजट हो और जिस पर भी आपको अच्छे रिव्यूज एंड रेटिंग्स दिख रहे हो, वो एसी खरीद लीजिए। इससे क्या फ़र्क पड़ता है कि आपके रूम का साइज़ कितना है? आपके लिए एक Inverter AC सही रहेगा या नॉन Inverter और क्या वो उसके प्राइस के हिसाब से उतनी वैल्यू प्रोवाइड करेगा? ऐसे ही नाइन्टी परसेंट लोग अपने लिए एक गलत एसी खरीदते हैं और उनके बिल भी भर भर के आते हैं। पर क्योंकि आप क्लिक कर चुके हैं इस वीडियो पर, आपके साथ ऐसा बिल्कुल नहीं होगा, क्योंकि मैं आपको मार्केट में अवेलेबल सबसे बेस्ट एसीज के बारे में तो बताऊँगा ही, पर उसके साथ साथ कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताऊँगा जो आपको पता होने ही चाहिए कोई भी एसी खरीदने से पहले, वरना आप एक गलत एसी बाय कर सकते हैं। इसीलिए वीडियो को बिना स्किप किए ध्यान से देखिए। सबसे पहले बात करते हैं बाइंग गाइड यानी उन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की। हमारा फर्स्ट पॉइंट आता है कि आपको कितने कैपेसिटी का एसी खरीदना चाहिए और ये टोटली डिपेंड करता है आपके रूम साइज के ऊपर। आप इस चार्ट को देख सकते हैं, इसकी हेल्प से आप डिसाइड कर सकते हैं कि आपके लिए कितने कैपेसिटी का एसी सही रहेगा। और हाँ, ये साइज चेंज भी हो सकता है अगर आपके रूम में बड़ी विंडोज है जिस पर डायरेक्ट सनलाइट आती है या फिर आपका रूम टॉप फ्लोर पर है। आपके लिए एक Inverter AC सही रहेगा या एक नॉन Inverter. सी यहाँ पर बस इतना ध्यान रखिए, अगर आप एसी रोज सात आठ घंटे यूज करेंगे और आपका रूम पूरा सील्ड पैक है, उसमें कोई ओपनिंग नहीं है, तो आपको एक Inverter AC लेना चाहिए क्योंकि वो लेस एनर्जी कंज्यूम करता है। एंड अगर आपकी यूसेज ज्यादा है, आपके रूम में ओपनिंग्स है, उस पर डायरेक्ट सनलाइट आती है, then एक नॉन Inverter AC आपके लिए सही रहेगा। और डिफरेंस आप यहाँ पर देख सकते हैं। नेक्स्ट है स्टार रेटिंग्स। अगर आप चार महीने या उससे कम एसी का यूज करते हैं then आपके लिए थ्री स्टार एसी सही रहेगा। अगर आप पाँच से सात महीने एसी का यूज करते हैं तो फोर स्टार एसी की तरफ जाइए, और अगर आप सात महीने से ज्यादा एसी का यूज करते हैं then five star AC आपके लिए लेना फायदेमंद रहेगा। दोस्तों, मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आपको हमेशा 5 स्टार एसी ही लेना चाहिए, क्योंकि अगर आप सेम कॉन्फ़िगरेशन के five and three star AC को कंपेयर करेंगे तो आपकी हर महीने पाँच सौ से छह सौ रुपए की बचत होगी, और इस तरह आपने जो एक्स्ट्रा मनी स्पेंड किए हैं वो आप डेढ़ दो साल में रिकवर कर लेंगे। फिर हर महीने आपकी इतनी बचत होगी। That's why you should consider five star AC. Description में आपको सारे रेटिंग्स के बेस्ट एसीज की लिंक मिल जाएगी। Indian season energy efficiency ratio यानी I S E R ratings, इसके हेल्प से आप जान सकते हैं कि आपका एसी कितना एनर्जी एफिशिएंट है। सबसे पहले यही देखें कि आपके एसी पे न्यू रेटिंग्स दी हो, क्योंकि न्यू रेटिंग्स के अकॉर्डिंग पिछले साल जो एसी 5 स्टार था वो इस साल 4 स्टार हो गया है। इसीलिए जितनी ज्यादा आपके एसी की I S E R rating होगी उतनी कम वो इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करेगा। ये देखिए कि वैल्यू 5 से ज्यादा हो। चैन की नींद तो सभी को चाहिए, उसी के लिए ही तो आप एक एसी खरीद रहे हैं, तो उसके नॉइस लेवल्स का खास ध्यान रखिए। वो 42 डेसिबल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, वरना वो आपके लिए डिस्टर्बिंग हो सकता है। Don't worry, list में मैंने सभी कम नॉइस लेवल वाले एसी ही इंक्लूड किए हैं। कोई भी एसी खरीदते वक्त आपको ध्यान में रखना है कि उस एसी पर आपको ज़्यादा से ज़्यादा वारंटी मिलनी चाहिए, और खास करके ध्यान दीजिए कि आपको कंप्रेसर एंड पीसीबी पर कितने साल की वारंटी मिल रही है। दोस्तों, एसी की कॉस्ट में आपको हमेशा four five thousand extra add करके चलना चाहिए, जो कि इंस्टॉलेशन चार्जेस, आउटडोर यूनिट का स्टैंड एंड कॉपर पाइप्स के यूज में आएंगे। और दोस्तों, अगर आप चाहे तो अपने एसी के साथ एक स्टेबलाइजर भी लगा सकते हैं, इससे उसकी लाइफ प्रोटेक्टेड रहती है। वैसे don't worry दोस्तों, इन सभी पॉइंट्स के बेसिस पर ही मैंने इस साल के 5 बेस्ट एसीज को सिलेक्ट किया है, और ऐसा नहीं है कि फर्स्ट वाला ही आपको लेना चाहिए एंड फिफ्थ वाला अच्छा नहीं है। सभी एसीज रिकमेंडेड है, आप अपनी रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से कोई भी खरीद सकते हैं। Best एसीज in India की मेरी लिस्ट में फिफ्थ नंबर पर आता है Carrier का ये 1.5 ton Ton 5 Star AC. इसमें आपको six in one convertible modes मिलते हैं, जिसमें आप बाहर के टेम्परेचर के अकॉर्डिंग 0.8 टन से लेकर 1.7 टन कैपेसिटी तक छह अलग अलग मोड्स पर चला सकते हैं, जो कि इसे एनर्जी इफिशियंट बनाता है और ये आपको एक परफेक्ट कूलिंग एनवायरनमेंट प्रोवाइड करेगा। इसके अंदर आपको 100% कॉपर कॉइल्स मिलते हैं और ये डीसी इन्वर्टर कंप्रेसर के साथ में आता है। एक्वा कोटिंग की गई है इसके कॉइल्स पे, जो कि एक ट्रांसपेरेंट केमिकल होता है जो रस्ट एंड कोरोजन से कॉइल्स को प्रोटेक्ट करता है। 52 डिग्री सेल्सियस तक के टेम्परेचर में भी ये एसी बेस्ट वर्क करेगा, ऐसा Carrier क्लेम करता है। Carrier का ये AC PM 2.5 micron and HD filter के साथ में आता है, जो कि पोल्यूटेंट्स को फिल्टर करके आपको healthy and fresh air provide करता है। दोस्तों, इसमें आपको R thirty two refrigerant gas मिलती है, जो लिस्ट के सभी एसीज में है। ये इको फ्रेंडली होती है और इसकी मेंटेनेंस कॉस्ट भी बहुत कम है। साथ ही इसके नॉइस लेवल्स 44 डेसिबल्स के मिलते हैं। Carrier की इस एसी में आपको रेफ्रिजरेंट लीकेज डिटेक्टर मिलता है, टू वे एयर स्विंग है और काफी सारे नेसेसरी सेंसर्स मिलते हैं जो इंश्योर करेंगे आपकी सेफ्टी को और नॉन स्टॉप कूलिंग प्रोवाइड करने में हेल्प करेंगे। साथ ही इस पे I S rating आपको 5.13 मिलती है और इसकी कूलिंग कैपेसिटी 5000 वाट्स की है। आपको वन ईयर की वारंटी प्रोडक्ट पर, टेन ईयर्स की कंप्रेसर पर एंड फाइव ईयर्स की पीसीबी पर मिलती है, विच इज नाइस. अभी आपको 42,000 का मिल जाएगा। अच्छा मॉडल है दोस्तों, इसकी कूलिंग कैपेसिटी भी काफी सही है, वारंटी भी आपको अच्छी खासी मिल रही है। But compare to other brands Carrier की सर्विस कुछ सिटीज में अच्छी नहीं है एंड ये आपके लिए थोड़ा नॉइसी हो सकता है। अगर आपकी सिटी में इसका सर्विस सेंटर है तो आप इसकी तरफ जा सकते हैं। इसकी बाइंग लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। और हाँ दोस्तों, ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, ये हमने हमारी रिसर्च से आपके हेल्प के लिए बनाई है। अगर आप हमारी दी हुई लिंक से खरीदते हैं तो आपके प्राइस को जरा सा भी चेंज न करते हुए इस चैनल की काफी हेल्प होगी। प्लीज वही से खरीदे। नेक्स्ट फोर्थ नंबर पर आता है Daikin का 1.5 Ton 5 Star मॉडल। और यहाँ पर Daikin ऐसा क्लेम करता है कि ये एसी 54 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर में भी आपको बेस्ट कूलिंग प्रोवाइड करता है। साथ ही इसमें आपको 100% कॉपर कॉइल्स दिए गए हैं जो काफी ड्यूरेबल होते हैं। Daikin के इस एसी में आपको ट्रिपल डिस्प्ले मिलता है, जो कि आपको percentage of power consume, room का टेम्परेचर और एरर कोड्स, ये तीनों चीजें शो करेगा। इसमें पीएम 2.5 फिल्टर्स लगे मिलते हैं जो माइक्रो पोल्यूटेंट्स को फिल्टर करके आपको फ्रेश एयर सप्लाई करते हैं। साथ ही इसमें एक पावर चिल मोड आपको मिलेगा, जिसमें यह एक्सट्रीम हीट कंडीशंस में भी इंस्टेंट कूलिंग प्रोवाइड कर सकता है। और दोस्तों, इस एसी की स्पेशल बात यह है कि ये पेटेंटेड स्विंग कंप्रेसर के साथ में आता है, जो काफी इफिशिएंट एंड क्वाइट ऑपरेशन करके आपको कंसिस्टेंट कूलिंग देता है। इसके नॉइस लेवल्स आपको 38 डेसिबल्स के मिल जाते हैं। इसमें आपको ड्यू क्लीन टेक्नोलॉजी मिलती है। बेसिकली ये ऑटो क्लीन फीचर है, जिसका बेनिफिट ये है कि बस एक बटन से इसके इंडोर यूनिट के कॉइल्स इजीली क्लीन हो जाएगी। साथ ही इसमें आपको थ्री डी एयर फ्लो भी मिलता है और इसके अंदर आपको एक इनबिल्ट स्टेबलाइजर मिलता है, तो आपको एक्सटर्नल दूसरा लगाने की जरूरत नहीं है। इसमें आपको 5280 वैट्स की कूलिंग कैपेसिटी मिलती है, which is a very good thing. और इसकी I S rating है 5.2। Daikin आपको देता है one year warranty on product, five years की पीसीबी पर है और टेन ईयर्स की कंप्रेसर पर आपको मिलेगी। एंड फिलहाल ये 46,000 का आपको मिल जाएगा। Daikin एक काफी अच्छा ब्रांड है दोस्तों। पिछले साल भी इसका एसी बेस्ट सेलर्स में से एक था। कूलिंग कैपेसिटी भी आपको बढ़िया मिल रही है, बट ना ही इसमें कन्वर्टेबल मोड्स है और ना ही कोई स्मार्ट फीचर्स। बट अगर आपको ज्यादा कोई स्मार्ट फीचर्स से कोई मतलब नहीं है, आपको बस फास्ट कूलिंग वाला एंड एनर्जी इफिशिएंट एसी चाहिए, देन ये आपके लिए परफेक्ट ऑप्शन हो सकता है। लिंक डिस्क्रिप्शन में है।
अगला आता है दोस्तों मिड बजट सेगमेंट का काफी पॉपुलर ब्रांड LG का ये 1.5 Ton 5 Star AC, जो कि एक ड्यूअल Inverter AC है। LG के इस एसी में आपको six in one convertible modes मिलते हैं, जिसमें चार मोड से आप एसी को कम कैपेसिटी में यूज कर सकते हैं और एक ऐसा मोड है जिसमें आप 110% कैपेसिटी पर चला सकते हैं, जिसे यहाँ विराट मोड कहा गया है। प्रीवियस मॉडल्स में इसकी लिमिट हुआ करती थी आधे घंटे की, जिसे अब हटा दिया है, यानी आप एक्सट्रीम हीट में इसे कंटिन्यूसली यूज कर सकेंगे, which is a very good thing. Plus एक एआई मोड भी आपको मिल रहा है। इसके अंदर भी आपको 100% कॉपर कंडेंसर कॉइल्स मिलते हैं जो काफी ड्यूरेबल होते हैं। इसके आउटडोर यूनिट के फिन्स पर आपको ओशन ब्लैक प्रोटेक्शन देखने को मिलता है, जिससे वो कोरोजन रेजिस्टेंट एंड ज्यादा ड्यूरेबल रहता है। दोस्तों इस एसी में आपको सभी नेसेसरी फीचर्स मिलते हैं, like low gas detection, four way air swing, auto clean and mute function जैसे और भी काफी सारे फीचर्स है। इसमें सिल्वर के नैनो पार्टिकल्स का फिल्टर लगा है जो वायरस एंड बैक्टीरियाज को प्यूरिफाई करता है। सेल्फ डायग्नोसिस सिस्टम के साथ साथ यहाँ पर आपको एडीसी सेंसर भी दिया गया है। और आईएससीआई रेटिंग की बात करें तो 5.2 आपको दी गई है। 36 डेसिबल्स के आपको इसमें नॉइस लेवल्स मिलते हैं, which is quite good. LG आपको पूरे इंडिया में अच्छी सर्विस प्रोवाइड करता है। 10 साल की वारंटी मिलती है आपको कंप्रेसर पर, 5 year on PCB and 1 year की प्रोडक्ट पर है। करंटली ये 47,000 का आपको मिल जाएगा। ओवरऑल दोस्तों LG का ये 1.5 Ton 5 Star AC काफी बढ़िया है। बट दोस्तों LG के 3 स्टार मॉडल में आपको 5 स्टार से ज्यादा कूलिंग कैपेसिटी मिलती है। सो अगर आपको बेटर कूलिंग चाहिए then go with 3 star model and better saving के लिए go with 5 star model. ACS के साथ साथ आपको बेस्ट स्टेबिलाईजर्स की लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। लिस्ट में सेकंड नंबर पर मैंने रखा है सैमसंग का 1.5 Ton 5 Star मॉडल। इस एसी में भी आपको 100% कॉपर कंडेंसर कॉइल्स मिलते हैं, जिसके ऊपर ड्यूराफिन अल्ट्रा कोटिंग की गई है, जो इसे रस्ट एंड कोरोजन रेजिस्टेंट बनाता है एंड वो हार्श क्लाइमेटिक कंडीशंस में भी प्रोटेक्ट करेगा। इसके अंदर आपको 5 इन 1 कन्वर्टेबल मोड्स मिलते हैं, जिसे आप 40, 60, 80, 100 एंड 120% कूलिंग कैपेसिटी पर चला सकते हैं, जो इसे एनर्जी एफिशिएंट बनाता है। सैमसंग के इस एसी में आपको 5.16 ISCR रेटिंग मिलती है, auto clean feature and dehumidifier जैसे काफी सारे फंक्शंस भी मिलते हैं। इसमें आपको कॉपर एंटीबैक्टीरियल फिल्टर मिलता है, जो एक हद तक बाहर के पॉल्यूटेड एयर को प्यूरिफाई कर सकता है। साथ ही इसके कंप्रेसर में आपको 8 फोल्ड मोटर मिलती है, जो इसे एनर्जी एफिशिएंट बनाती है। इसमें आपको वोल्टेज फ्लक्चुएशन कंट्रोल भी मिलेगा, smart installation sensor with all necessary smart sensors आपको मिलेगा। 5000 वैट्स की आपको कूलिंग कैपेसिटी मिलती है, कूलिंग काफी अच्छी है एंड सैमसंग की आफ्टर सेल सर्विस भी। सैमसंग आपको देता है 1 ईयर वारंटी ऑन प्रोडक्ट, 10 साल की कंप्रेसर पर और 5 साल की पीसीबी पर है। अभी ये 45,000 के आसपास आपको मिल जाएगा। अच्छा एसी है दोस्तों, does the job wonderfully and इसमें स्मार्ट एरर डिटेक्शन भी है। बट इसके नॉइस लेवल्स शायद कुछ लोगों को ज्यादा लग सकते हैं, that is 40 to 45 decibels. Otherwise Samsung का ये एसी आपके लिए परफेक्ट चॉइस हो सकता है। इसका एक दूसरा ऑप्शन भी है Wind-Free मॉडल, जिसमें आपको 23,000 माइक्रो एयर होल्स दिए गए हैं, जिनकी हेल्प से एयर फ्लो इंक्रीज होता है और ये वाइडर एरिया को कूल कर पाता है। और सैमसंग ऐसा क्लेम करता है कि ये Wind-Free मॉडल कम एनर्जी कंज्यूम करता है कंपेयर टू नॉर्मल मॉडल। उसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सो फाइनली फ़र्स्ट नंबर पर आता है Panasonic का ये 1.5 Ton 5 Star AC. काफी बड़ी एसी है दोस्तों। Seven in one convertible modes मिलते हैं आपको विथ एआई मोड। बाहर के टेम्परेचर के अकॉर्डिंग आप इसमें कूलिंग मोड्स सिलेक्ट कर सकते हैं। अकॉर्डिंग टू Panasonic ये 52 डिग्री सेल्सियस तक के टेम्परेचर में भी इफिशिएंटली वर्क करता है, क्योंकि ये ट्विन Inverter कंप्रेसर के साथ आता है एंड 5100 वाट्स की आपको इसमें कूलिंग कैपेसिटी मिलती है। साथ ही इसमें आपको 100% कॉपर कंडेंसर कॉइल्स मिलते हैं जो कि शील्ड ब्लू टेक्नोलॉजी के साथ आते हैं। इस कोटिंग की हेल्प से कंडेंसर एंटी कोरोजन बन जाता है और इसकी लाइफ 2x हो जाती है। और दोस्तों अगर मैं आपसे कहूँ कि आपको एसी के साथ में एक एयर प्यूरिफायर भी मिल रहा है तो जी हाँ दोस्तों, इसमें आपको पीएम 0.1 फिल्टर मिलता है जो कि काफी छोटे माइक्रो पोल्यूटेंट्स को भी प्यूरिफाई कर सकता है, विच इज एक्सीलेंट फीचर जो आपके रूम के अंदर कूल हेल्दी एयर सप्लाई करेगा। सभी तरह के स्मार्ट एंड नेसेसरी फीचर्स आपको इस एसी में मिलते हैं। Humidity control, four way swing, Wi-Fi AC है ये। वॉइस असिस्टेंट के थ्रू, फोन के थ्रू भी आप इसे कंट्रोल कर सकते हैं और इसके ऐप में आपको काफी सारे फंक्शंस मिलेंगे। 5.10 ISER रेटिंग के साथ में ये आता है और वारंटी भी आपको काफी अच्छी मिल रही है। One year on product, four years on PCB, nine years on compressor and five years on outdoor unit. Panasonic का ये 2023 मॉडल आपको 47,000 का मिलेगा। डेफिनेटली एट दिस प्राइस ये एक वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट है दोस्तों। अगेन लिस्ट के सभी एसीज के डिस्काउंट बाइंग लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, उन्हें जरूर चेक कीजिएगा। सभी एसी अच्छे हैं दोस्तों, आप अपने बजट एंड रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से इनमें से कोई भी खरीद सकते हैं।